एक घोड़ा अपने मालिक से नाराज़ हो जाता है क्योंकि वो उसके जैसा ही एक दूसरा घोड़ा ले आया था, जिससे वो नाराज़ होकर वहाँ से जाने लगता है। तब उसका मालिक उसे खुद से दूर जाने के लिए मना करता है, पर वो उसकी बिल्कुल भी नहीं सुनता और जंगल की तरफ़ जाने लगता है, जिससे उसका मालिक दुखी हो जाता है। वो घोड़ा जंगल में देखता है कि एक मक्खी को एक मकड़ी बिना फ्राई करे ही खा जाती है और तभी वहाँ अचानक से झाड़ियाँ हिलने लगती है, जिससे ये घोड़ा बहुत डर जाता है। पर वहाँ तो एक गिलहेरी थी, गिलहेरी उस घोड़े को एक अखरोट देती है, लेकिन वो घमंडी घोड़ा उस अखरोट को उसके ही सर पर मार देता है और आगे बढ़ता है। फिर वो भूतनी का खुद भी एक खाई में गिर जाता है, जहाँ बहुत सारे पैंथर्स हड्डियों को गले लगाकर गहरी नींद में सोए थे। तब वो बिना शोर मचाए वहाँ से निकलने वाला था, लेकिन तभी बदला लेने के लिए छोटी गिलहरी भी वहाँ आ जाती है। फिर वो एक गुब्बारे को फुलाकर सुई चुबाने वाली थी, लेकिन घोड़ा उसे ऐसा करने से मना करता है। आवाज़ सुनते ही सभी पैंथर्स जाग जाते हैं और घोड़े का शिकार करने के लिए उसके पीछे भागते हैं। तभी घोड़े का मुँह एक लकड़ी में फंस जाता है, जिससे वो घोड़ा पैंथर के ऊपर ही गिर जाता है। गुस्से में पैंथर अचानक से रुकता है, जिससे घोड़ा पहाड़ के आखिरी चट्टान पर पहुँच जाता है। पैंथर्स उसका शिकार करने वाले ही होते हैं कि तभी उसकी जान बचाने के लिए उसका मालिक वहाँ आ जाता है।